नमस्ते बच्चों, आई जेविया निशु शर्मा, जयोती विद्यापी, वुमेंस उनिवर्सिटी, डिपार्ट्मेंट अफ साइन्स टेक्नोलजी, फैकल्टी ओफ एजुकेशन और मेथोलोजी, तोड़े आर सैशन इस वाट इस फाइल हैं इन सी, ठीक है, तो बेसिकली, फ ओपन कैसे करते हैं, TXT FILE को, Close कैसे करते हैं, TXT FILE को, Read कैसे करते हैं, Write कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग क्या आज इस सेशन में पढ़ेंगे, ठीक हैं, तो आज के सेशन में हम लोग binary फाइल हैंदलिंग की बाएम हम लोग पढ़ रहे हैं, तो फस्ट हम बात कर device मतलब hard disk तो हम लोग क्या करते हैं file handling में data को हम लोग hard disk में permanently store करते हैं ठीक है file handling को open कर सकते हैं close कर सकते हैं read कर सकते हैż write कर सकते हैं इन सब चीज़ों के लिए हम लोग किसको यूज़ करते हैं file handling का मतलब अगर अगर हम ये बोले जो use अब बात आती है कि file handling का use क्यों करते है तो एक चीज़ बताते है कि जब programmer अपना program को बंद करता है तब program का सारा data जो होता वो क्या हो जाता है destroy हो जाता है तो उस time में हम लोग क्या करते है program में data store कराने के लिए programmer जो होता है वो कुछ variables का कुछ array का कुछ structure का कुछ unions का क्या करता है यूज करता है पर यह जो data होता है यह permanently store तो नहीं होता है ठीक है तो इसे permanently store करने के लिए हम लोग क्या करते है file handling का use करते है समझवा है है देखो हम लोग क्या कर रहे है कि जब programmer program को बंद करता है तो उसका जितना भी data होता है वो क्या हो जाता है destroy होता है, delete हो जाता है तो उस program में उस data को store कराने के लिए programmer कुछ variables का, array का, structure का, unions का बहुत सारी चीज़ों को क्या करता है, use करता है पर जितना भी इन चीज़ों को लेता है, variables को लेता है, array को लेता है यह permanently data में store नहीं होता है तो उसको permanent store कराने के लिए हम लोग file handling का use करते है clear है, तो file handling के time duration में जब हमारी कुछ files create हो जाती है चाहिए वो different types की क्यों ना हो, चाहिए वो dot text file की हो चाहिए वो doc type ही हो या चाहिए वो excel की हो या जो भी जिस भी type की वो file create हुई है, file handling के duration में वो सब क्या हो जाती है, portable हो जाती है clear है, तो अगर हम और यह जो portable file होती है वो हम किसी भी, ऐसा नहीं है, कि हम जिस system पे काम कर रहे हैं सिर्फ उसी system पे वो करेंगी, नई, जितने भी files हैं वो सारे क्या होती है, उस computer में भी use हो सकती है और उसके अलावबद जितने भी computers हैं, उस सारे computers में क्या होता है वो use हो जाती है, clear है, अब file handling के कुछ operations होता है जैसे कि अभी हमने बात करा था कि file handling में कुछ operations होता है अब वो file handling के जो operation है, वो हम लोग कहां use करते है open, f close, f print, f scan, यह सब हमारी क्या है, file की operation है, जिसके आगे हम open, close, print, scan, get ch, port, seek, इनके आगे अगे अगर हम f जोड़ देते हैं, f को add करते हैं, तो यह सब हमारी क्या हो जाते हैं, file के operations हो जाते हैं, उनके function हो जाते हैं, f print, मतलब file में जो भी data लिखा होगा, उसको हम write करने के लिए, f scan का हम लोग क्यों यूज करते हैं, file में data को read किया जाने के लिए, ठीक है, f get हम लोग क्यों करते हैं, file में जो भी character है, उनको read कैसे होता है, उसके लिए, f put हम लोग file में character को write किया जाता है, तो ये सारी चीज़े हम लोग क्यों use करते हैं, ठीक है, अब हम लोग यहाँ screen पर आता है, screen पर देखे हम लोगों ने बात किया कि what is file handling, तो आपको समझ में आगे, file handling में हम लोग क्या कर रहा है, data को permanently store कराने के लिए, उसमें कुछ जगे डिस्क में देने के लिए, हम लोग यह file handling का use करते हैं, ठीक है, अब इसकी जरूरत क्यों पढ़ है, हमने अभी बात किया था, मैंने जिसे भी आपको बताया था, कि dot text files भी हो सकती है, हमारी binary files भी हो सकती है, हमारी doc files भी हो सकती है, तो यह सब चीजे में हम लोग इसको use करते हैं, ठीक है, अब फॉर्थ हमने बात किया कि file handling operations क्या क्यों होता है, f open होता है, f close होता है, get c होता है, put c होता है, scan f होता है, print f होता है, get w, put w, f seek, f tell, rewind, तो यह सब चीजे हम इनके आगे हम लोग, first हम लोग क्या notation क्या use कर लेंगे, f use कर लेंगे, तो यह सब चीजे हमारी क्या होगे, file handling के operations हो गए, ठीक है, अब हमको क्या याद रखना है, it is important to note that a file type pointer needs to be declared when working with files, हमको यह सारे operation use करने से पहले हमको file type का pointer use करना पड़ेगा, यह हमने previous class में भी कल हम लोग ने discuss किया था, तो हम उसको किस तरह किसे लिखेंगे, file pointer, f pointer, ठीक है, अब open करने के लिए हम लोग क्या use करेंगे, open करने के लिए हमने बात किया था कि हम open command use करेंगे, open functions use करेंगे, open operator use करेंगे, अब किस तरही के से करेंगे, देखें, हम लोग use करेंगे, pointer, f pointer, equals to file, pointer f open, हम किसको open करना चाहरे हैं, suppose मैंने दिया एक const है मेरा char, file का जो भी name है, और const char और उसका mode, ठीक है, अब एक example के थूँ अगर हम देखेंगे, अब इसको, तो पहले सबसे पहले देखेंगे, f pointer का मतलब क्या है, कि pointer to the file that establish a connection between the file and the program, file और program के बीच में connection को establish करने के लिए हम f pointer का use करते हैं, pointer file name का हम लोग use करते हैं, कि file का जो name है, वो क्या है, मुझे find करना है, या मुझे देना है, तो हम लोग file underscore name के through दे सकते हैं, mode का हम लोग use करते हैं, कि case file को हम लोग open करना चाहते हैं, clear है, the following modes, अब हम यहाँ बात करें कि mode कौन कौन से हो सकते हैं, तो देखेंगे, बहुत सारे हम लोग mode की अगर बात करें, mode पर करना चाहते हैं, then a, reading और writing दोनों पर करना चाहते हैं, तो r plus, text file हम बोथ reading and writing करना चाहते हैं, w plus, या append करना चाहते है, read और write दोनों को, a plus, और अगर हम binary file को reading mode पर पर पढ़ना चाहते हैं, तो r भी, इस तरीके से हमारे mode होते हैं, ठीक है, इन्हें हम लोग mode पर यूज़ करते हैं, ठीक है, अब close अगर मुझे करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, क्या यूज़ करेंगे, int f close, bracket में file into f pointer, ये तो याद कर लो, समझ लो, इसको कि file pointer, f pointer से हम लोग उसको denote करेंगे, ठीक है, और 7th हमारे जो last है, कि हम लोग read और write कराने के लिए, कौन सी text file का use करेंगे, तो हमें पता है, कि 3 type के streams होती है, input stream, output stream, या input output stream, इससे हम लोग क्या करेंगे, कि input और output operation हमें उस file में help मिल जाएगी, कि हमको कौन सा file को read करना है, और कौन से file को में write कराना है, तो इसके लिए हम input और output operations को file में use करते हैं, I hope आपको इस video में clear हुआ होगा, if you have any query, any doubts, then message me on the comment box, thank you for watching, this session is powered by Digital Version 2.0, Jayoti Vidya Peet, Women's University, thank you.